अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम करेंगे Exercise 1.2 का क्वेश्चन नंबर 2। सो क्वेश्चन 2 हमें क्या दिया गया है, from the following matrices identify, यानी जो जो नीचे हमें मैट्रिक्स दिए गए हैं इनको हमने आइडेंटिफाई करना है कि ये हमारे पास कौन सा मैट्रिक्स है। फर्स्ट मैट्रिक्स हमें क्या दिया गया है, minus eight two seven twelve zero four. तो इसमें हमारे पास क्या है, टू रोज़ हैं और थ्री कॉलम्स है, यानी number of rows is not equal to the number of columns. तो इसमें हमारे पास क्या है, इसका ऑर्डर हमारे पास क्या है, टू बाई थ्री, यानी नंबर ऑफ रोज़ इक्वल नहीं है नंबर ऑफ कॉलम्स के। तो ये हमारे पास कौन सा मैट्रिक्स हुआ, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। तो यहाँ पर हम लिख देंगे आर, फर्स्ट फॉर्म लिख देंगे बस। तो यहाँ पर ये शो कर रही है रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स को। सेकंड हमें क्या दी गई है, थ्री ज़ीरो वन, तो यानी इसमें हमारे पास एक ही कॉलम दिया गया है। तो ये हमारे पास कौन सा मैट्रिक्स हुआ, कॉलम मैट्रिक्स। थर्ड मैट्रिक्स हमें क्या दिया गया है, six minus four three minus two. इसमें टू ही रोज़ हैं, टू ही कॉलम्स, यानी इसका ऑर्डर क्या हुआ, टू बाई टू। तो इसमें हमारे पास क्या है, number of rows equal to the number of columns. तो ये हमारे पास कौन सा मैट्रिक्स हुआ, स्क्वायर मैट्रिक्स। तो यहाँ पर हम लिखेंगे स्क्वायर मैट्रिक्स का एस लिख देंगे, ठीक है, जो डिनोट करता है स्क्वायर मैट्रिक्स को। तो नेक्स्ट हमारे पास फोर क्या दिया गया है, वन ज़ीरो ज़ीरो वन। तो इसमें मैंने क्या बताया था कि हमारे पास मैट्रिक्स में जब डायगोनल्स जो हैं वो वन दिए जाएं तो हमारे पास कौन सा मैट्रिक्स होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो इसको हम आई से डिनोट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट फोर हमें क्या दिया गया है, one two three four five six. इसमें हमारे पास क्या है, टू कॉलम्स हैं और थ्री रोज़ हैं। तो हमारे पास इसका ऑर्डर क्या हुआ, थ्री बाई टू, यानी number of rows is not is not equal to the number of columns. तो ये हमारे पास कौन सा मैट्रिक्स हुआ, रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। तो यहाँ हम लिख देंगे रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स का आर। नेक्स्ट सिक्स हमें क्या दिया गया है, थ्री टेन माइनस वन। तो इसमें हमारे पास क्या है, वन ही रो है, तो वन ही रो वाले मैट्रिक्स को हम क्या कहते हैं, रो मैट्रिक्स। तो यहाँ मैं आर डब्ल्यू लिख देती हूँ क्योंकि यहाँ पर रेक्टेंगुलर भी आर को शो कर रहा है, तो मैं यहाँ आर डब्ल्यू लिख देती हूँ ताकि ये डिनोट करे रो मैट्रिक्स को। सेवन हमें दिया गया है वन ज़ीरो ज़ीरो, यानी ये भी हमारे पास एक ही कॉलम है। तो ये कौन सा मैट्रिक्स हुआ, कॉलम मैट्रिक्स। इस मैट्रिक्स को आप देखें एट को, इसमें थ्री रोज़ हैं और थ्री ही कॉलम्स हैं, यानी इसका जो ऑर्डर क्या है, थ्री बाई थ्री, यानी number of row equal to the number of columns. तो हमने पढ़ा था ये कौन सा मैट्रिक्स हुआ जिसमें हमारे पास number of rows equal to होती है नंबर ऑफ कॉलम्स के, स्क्वायर मैट्रिक्स। तो यहाँ पर हम स्क्वायर मैट्रिक्स का क्या लिख देंगे, एस, यानी स्क्वायर मैट्रिक्स। तो टेन नाइन को देखते हैं, ये हमारे पास क्या है, ऑल ही एंट्रीज क्या है, ज़ीरो हैं। तो ये कौन सा मैट्रिक्स हुआ हमारे पास, नल मैट्रिक्स।
सो गाइस, आज की वीडियो में हमने की है Exercise 1.2 का क्वेश्चन नंबर 2। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे question number 3। I hope so आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।